हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर naveen ailawadi अपने जनरल वीडियो की सीरीज़ में नेक्स्ट वीडियो आपके ऊपर Green Tea के ऊपर लेकर के आया हूँ, क्योंकि Green Tea के इतने फ़ायदे हैं तो मेरे को लगा ये वीडियो मेरे को Green Tea के ऊपर बनाना चाहिए। तो Green Tea क्या है? ये एक प्रकार की चाय है जो कि कैमिलिया साइनेंसिस नाम का एक प्लांट होता है, पौधा होता है, ठीक है, उसकी पत्तियों से बनती है। इसको बनाने की प्रक्रिया में जो ऑक्सीडेशन होता है वो बहुत कम होता है, ठीक है। इसी वजह से अगर आप इसके छः से आठ कप रोज पियेंगे तो ये क्या करती है, हार्ट डिजीज़ का खतरा कम करती है, हार्ट ब्लॉकेज कम करती है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, ठीक है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, बॉडी को डिटॉक्स करते हैं, बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, वेट को कंट्रोल करती है, ठीक है, क्योंकि जब आप इसको ले लेंगे तो आपको भूख नहीं लगेगी काफ़ी देर तक, आप ओवर ईटिंग से भी बचे रहेंगे, ठीक है। You will feel light after taking it, you feel rejuvenated, जैसे आपको नई ऊर्जा, नई ताकत, नई एनर्जी मिली है, ठीक है। आपकी एंजाइटी कम करती है, ठीक है। और जो लोग व्यायाम नहीं कर पाते उनके लिए तो ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी कुछ ऐसा स्टडीज़ में आया है कि ये कुछ कैंसर होते हैं उनके भी खतरे को कम करती है, जैसे कि ब्लैडर कैंसर है, कोलन कैंसर है, ईसोफेगस या फूड पाइप का कैंसर है, रेक्टम का कैंसर है, पेनक्रियाज का कैंसर है, ठीक है। ये ब्रेन की फंक्शनिंग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंजाइटी स्ट्रेस को कम करती है, डिप्रेशन को कम करती है, ठीक है, बॉडी की इम्यूनिटी को बूस्टअप करती है। अब ये थोड़ी सी कड़वी होती है तो मिठास के लिए इसमें आप शहद मिला सकते हैं, ठीक है, गुड़ हल्का सा मिला सकते हैं, लेकिन आप इसमें दो चीज़ें बिल्कुल नहीं मिलाएंगे। अब इसमें आप चीनी बिल्कुल नहीं मिलाएंगे और दूध नहीं मिलाएंगे, क्योंकि आप दूध मिलाएंगे तो इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी ख़त्म हो जाती है, और आप चीनी मिलाएंगे तो इसकी कैलोरी इतनी ज़्यादा हाई हो जाती है कि आपको ये नुकसान देने लग जाएगी, ठीक है। तो आप इसमें दूध और चीनी नहीं मिलाएंगे, ठीक है। और इसका बस एक ही नुकसान है कि इसके अंदर कैफीन होता है, ठीक है, जो कि बहुत कम मात्रा में होता है अगर हम कॉमन टी से और कॉफ़ी से कंपेयर करें तो। आप स्लीपिंग टाइम में रात को, ठीक है, सोते टाइम बहुत ज़्यादा इसका चार पाँच कप का सेवन ना करें, उससे आपको इंसोम्निया या एंजाइटी या रात को नींद ना आने का समस्या हो सकता है। लेकिन ये नींद ना आने का समस्या जो कॉमन टी होती है और कॉफ़ी होती है उसकी तुलना में बहुत कम होता है, ना के बराबर होता है। तो आप एक कप इसको सोते टाइम भी ले सकते हैं। इसमें एमिनो एसिड होता है थायमिन, जो कि एंजाइटी को भी कम करता है, ठीक है। पॉलीफिनॉल्स भी होते हैं, अगर आप लेंगे तो दांतों में कैविटी बनने को भी ये कम करती है। तो I hope friends green tea के ऊपर मैंने ये वीडियो काफ़ी अच्छे से आपको चीज़ें समझाई हैं, ठीक है, इसके अनेक फ़ायदे आपको बताए हैं। तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। Thank you, धन्यवाद।